नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Quality Education पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, आरपीएससी के द्वारा S I के interview जो है वो शुरू हो चुके हैं आज से 23 जनवरी 2023 से, और पहला जो ग्रुप है उसके interview जो है वो 2 फरवरी तक चलने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है। और इसी वजह से अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि आज जो है वो मेरे क्या अनुभव रहे थे, क्योंकि आज ही मेरा interview था, पहले ही दिन था। तो अच्छा हुआ कि आप सभी को जो है वो मेरा अनुभव साझा करने का मुझे मौका मिल गया कि क्या प्रोसेस वहाँ पर रही थी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की जो है वो आवश्यकता पड़ती है, बोर्ड मेंबर जो है वो कितने क्या थे, उन सभी चीज़ों के ऊपर अपन चर्चा करेंगे। उससे पहले आप सभी को बता दूं, आरपीएससी के द्वारा जो है वो S I के interview 23 जनवरी 2023 से शुरू कर दिए गए हैं और दो शिफ्ट के अंदर एग्जाम हो रहे, अपने जो interview है वो चल रहे हैं। एक सुबह 9 बजे का है और एक दोपहर 1:30 बजे का है। और 23 जनवरी से लेकर 2 फरवरी तक जो है ये पहले ग्रुप के interview चलेंगे। उसके बाद में आगे से आगे जो है वो जो है वो interview के लिए ग्रुप बनते जाएंगे। जैसा कि अपन शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर। सबसे पहली अगर अपन बात करें तो 2023 के अंदर 23 जनवरी के दिन जो है ये आपके ग्रुप 1 जो है इसके जो आपके interview है ये स्टार्ट हो चुके हैं और ये लगभग 2 फरवरी तक चलने वाले हैं। ठीक है, जब इस टाइम पीरियड के बीच में क्या-क्या होने वाला है उसकी जानकारी जो है यहाँ पर अपन बात करेंगे, क्योंकि 2 फरवरी के बाद में हो सकता है बोर्ड की संख्या ज़्यादा भी हो जाए, कम भी हो जाए, वो जो है वो आरपीएससी के ऊपर है। फिलहाल अपन बात करेंगे कि यहाँ पर जो है वो क्या-क्या 23 जनवरी 2023 के दिन यानी कि आज पहले ही दिन interview के अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिली। और उसमें सबसे पहली चीज़ आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वह आती है डॉक्यूमेंट। आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर जाने के बाद में ऐसा देखा गया था कि कई सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिनके जो है वो कई सारे डॉक्यूमेंट नहीं थे। कई जो स्टूडेंट थे उनकी ऐसी दिक्कत हो रही थी क्योंकि उन्होंने डेफ जो उस समय जमे जमा करवाया था फिजिकल के बाद में जब आपके आरपीएससी के द्वारा, उस दौरान उन्होंने उसके अंदर कई सारे डॉक्यूमेंट डाले नहीं थे, कई सारे डॉक्यूमेंट जो है वो एक्स्ट्रा डाल दिए थे, तो ऐसी कई सारी समस्या आई थी। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं डॉक्यूमेंट के ऊपर। देखिए डॉक्यूमेंट के रूप में आपको क्या-क्या लेके जाना है। एक तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि डॉक्यूमेंट के लिए ज़्यादा समस्या किसको हो रही है, जिसने आरपीएससी के द्वारा जब डेफ जमा करवाया गया था, जब उनके द्वारा जो है वो डेफ की कॉपी मांगी गई थी दो सेट के अंदर, उस समय जिसने जमा करवा दिया उसके समस्या थोड़ी कम है और जिसने जमा नहीं करवाया उसके समस्या थोड़ी ज़्यादा है। लेकिन फिर भी अगर अपन बात करें जिसने जमा करवा दिया या फिर नहीं करवाया, मान लो जिसने जमा करवा दिया उसको क्या-क्या लेके जाने हैं वो भी मैं बता दूंगा, और जिसने जमा नहीं करवाया उसको ये ध्यान रखना है कि अब जब आप जा रहे हैं डेफ के interview देने के लिए, उस समय आपको दो सेट बनाकर लेके जाने पड़ेंगे डेफ के, वो जमा होंगे वहां पर, उसके बाद में ही जो है वो आगे की कार्रवाई होने वाली है। तो डॉक्यूमेंट के अंदर जैसे कि आपको सबसे पहले अगर अपन बात करें तो टेंथ क्लास।
दूसरा हो जाता है आपके ट्वेल्थ क्लास, तीसरा हो जाता है, अब एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पर आपको फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और फाइनल ईयर तीनों की जो है वह मार्कशीट लेके जानी पड़ेगी। अगर आपने इन तीनों की मार्कशीट डेफ के अंदर जमा करवाई, उस समय अगर इनकी फोटोकॉपी लगा रखी है, क्योंकि एक चीज़ की ध्यान रख, एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो डेफ जमा हो रहे हैं वो उस समय दो सेट में हुए थे, तो जो नए स्टूडेंट जिन्होंने उस समय डेफ जमा नहीं करवाया तो वह दो सेट बनाकर लेके जाए, यानी कि इन सब की दो दो कॉपी लेकर जानी है। इसके अलावा चौथी चीज़ आपको लेके जानी है डिग्री। जो आपकी डिग्री है वो आपको लेके जानी है, यानी कि जैसे कि मान लो अगर आपने बीएससी किया है या फिर आपने बीए किया है या फिर आपने बीकॉम किया है या फिर अन्य कोई भी अगर आपने डिग्री ली है तो वो डिग्री लेके जानी है यूनिवर्सिटी वाली। ये हो जाएगी आपकी चौथी चीज़। पांचवी चीज़ होती है आपके, वह आता है मूल निवास। पांचवी चीज़ आ रही है मूल निवास। अब दो चीज़ ध्यान रखनी है, मूल निवास जो है ये नवीनतम अगर हो तो ही ज़्यादा बेहतर रहेगा, नहीं तो इसमें दिक्कत हो सकती है, इसलिए ध्यान रखना है मूल निवास आपको नया वाला ही लेके जाना है, बनाकर लेके चले जाना। छठी चीज़ आती है आपके जाति प्रमाण पत्र। अब दो चीज़ समस्या हो रही है, जाति प्रमाण पत्र के अंदर ही सबसे ज़्यादा समस्या देखने को मिल रही है और तेईस तारीख के दिन ही जाति प्रमाण पत्र के अंदर सबसे बड़ी समस्या ये थी कि उनके द्वारा दो जो है वो जाति प्रमाण पत्र मांगे जा रहे थे। जाति प्रमाण पत्र भी ले लो और इसके साथ में आप ईडब्ल्यूएस भी ले सकते हो। जिन जिनके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है उनके और इनके जाति प्रमाण पत्र वालों के सेम समस्या आ रही थी कि जाति प्रमाण पत्र और ईडब्ल्यूएस आपको एक तो फॉर्म जिस दिन आपने भरा था एसआई का उससे पहले की तारीख का भी चाहिए, और दूसरा आपको जो है वह जिस दिन आप interview दे रहे हैं उस समय नवीनतम जो वित्त वर्ष है उसका भी आपको ईडब्ल्यूएस और जाति प्रमाण पत्र जो है ये चाहिए। तो इस वजह से अगर आपके पास में उस समय अगर नहीं होता है तो उनके द्वारा जो है वो आपको एफिडेविट लगा दिया जाता है उस समय तो, और बाद में जो है वो आपको सात दिन के अंदर अंदर देने की भी वहाँ पर बात करते हैं। तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक तो ईडब्ल्यूएस का और जाति प्रमाण पत्र, ये दोनों के दोनों नए लेके जाने हैं और फॉर्म भरने से पहले के भी लेके जाने हैं। अब खास बात इसमें यही ध्यान रखनी है कि आपको जो है वो ईडब्ल्यूएस और जो जाति प्रमाण पत्र है, अगर आपने जब डेफ जमा करवाया था उस दौरान अगर आपका पुराना वाला ईडब्ल्यूएस था या फिर जाति प्रमाण पत्र था फॉर एग्जाम्पल, अभी जब आप जा रहे हैं तो नया वित्त वर्ष अगर शुरू हो गया है तो ऐसी कंडीशन में आपको नया वाला यानी कि एक अप्रैल 2022 के बाद का जो आपका ईडब्ल्यूएस का या फिर जाति प्रमाण पत्र है वो आपको नया वाला लेकर जाना है, साथ में उसकी कॉपी भी लेके जानी है। तो एक चीज़ तो हो गई कि ये सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट है यह आपको लेके जाने हैं वहां पर। और दूसरी चीज़ इनके अलावा एक चीज़ और ध्यान रख लेना, अगर आपने फॉर्म के अंदर जैसे कि एमए भर रखा है या फिर अगर बीएड भर रखा है, ऐसी अगर कोई भी दूसरी चीज़ें अगर आपने भर रखी है वो सारे के सारी चीज़ें आपको लेके जानी है। लेकिन अगर आपने नहीं भरा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन ये वो डॉक्यूमेंट है जो ज़्यादा ज़रूरी है और डॉक्यूमेंट में सबसे बड़ी समस्या वही आ रही है कि फॉर्म भरने के पहले तारीख का भी डॉक्यूमेंट चाहिए और जब आप जिस वित्त वर्ष के अंदर interview दे रहे हैं उसका भी चाहिए। तो ये एक चीज़ आपको इसमें ध्यान रखनी है। ये खास खास जो है वो आपके डॉक्यूमेंट है, ये आपको तीनों ईयर की जो है वो मार्कशीट लेके जानी है। हो सकता है आपने जब डेफ जमा करवाया है, जब केवल फाइनल ईयर की मार्कशीट ही आपने उसमें लगाई हो, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की नहीं लगाई हो, तो अभी जब आप जा रहे हैं तो उस समय आपको फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की मार्कशीट भी लेके जानी है, उसके साथ में उसकी फोटोकॉपी भी लेके जानी है। यानी कि ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल भी चेक होंगे और प्लस अगर इनकी कोई फोटोकॉपी अगर कमी है तो वो वहाँ पे लग दी जाएगी। अगली चीज़ आती है प्रोसेस इसका क्या होता है। देखिए प्रोसेस कुछ नहीं है, जब सुबह वाला या फिर शाम वाला शिफ्ट तो दोनों की एक ही बात है। जब प्रोसेस की बात आती है तो प्रोसेस के अंदर सबसे पहले जो है वो आपको एंट्री मिलती है, क्योंकि अब से पहले जो मतलब कि 2018 से पहले जब interview हुआ करते थे तो उस समय जो है वो बैग वगैरह भी साथ में लेके जा सकते थे आसानी से, कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी। इस बार जो है वो बैग को बाहर रखवा रहे हैं। तो पहली चीज़ तो प्रोसेस के अंदर जो भी आपके बैग वगैरह हैं उनको क्या कर रहे हैं, बाहर ही रखवा रहे हैं। पहली चीज़ तो ये ध्यान रखनी है। तो बैग जब आप बाहर रख के जाएँ तो उस समय आपके जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह हैं वो सारे के सारे साथ में लेके जा सकते हैं। इसमें आप एक कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, डॉक्यूमेंट की फाइल जो है वो आराम से साथ ले जा सकते हैं। बैग बाहर रख देना, उसके अंदर मोबाइल वगैरह वहीं पर रखना है। पहले प्रोसेस के अंदर सबसे पहली चीज़ यही आती है। दूसरी चीज़ जो है वो वहाँ की जो लाइब्रेरी है उसके अंदर आपको ले जाकर बिठा देंगे और लाइब्रेरी के अंदर जैसे आप जाके बिठाएंगे वहाँ पर आपके अलग अलग जो है वो बेसिकली दो छोटे जो है वो एक प्रकार से कह सकते हैं ग्रुप बना देंगे उसी में ही। क्योंकि आज जब बात की गई तो आज जो है वो दो ही बोर्ड थे, इसलिए दो बोर्ड के लिए दो ही जो है वो ग्रुप बनाए गए थे छोटे छोटे। एक ग्रुप के अंदर नौ थे, दूसरे ग्रुप के अंदर भी नौ थे। तो ऐसी कंडीशन के अंदर उस लाइब्रेरी के अंदर बिठाएंगे, वहां पर जो है आपके सारे के सारे जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो आपके क्या होने वाले हैं, यहाँ पर चेक होने वाले हैं, जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लेके जाएंगे। पहली चीज़ यहाँ पर ये हो जाती है। उसके बाद में तीसरे प्रोसेस के जैसे अगर अपन आगे बढ़े, यहाँ पर जैसे आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चेक हो जाएंगे, सब कुछ हो जाएगा, आपको यहाँ से नंबर मिल जाता है कि आप एक नंबर हो, दो नंबर हो, तीन नंबर हो। जैसे ही वो आपको नंबर मिल जाते हैं, उस नंबर मिलने के बाद में जो है वो आपको यहाँ से जिस बोर्ड के संबंधित आप में जाने जाना चाहते हो या फिर जिसके अंदर आपको लेके जाएंगे, उस बोर्ड के सामने आपको जो है वो ले जाकर वहाँ पर बिठा दिया जाएगा। ये एक प्रोसेस है यहाँ तक कि, कि आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो है वहाँ से चेक करते करते जो है बोर्ड तक आपको लेके जाएंगे। ये प्रोसेस के अंदर आ जाता है। अगली चीज़ आती है बोर्ड। देखिए बोर्ड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अब से पहले यानी कि 2018 से पहले जितने के जितने interview हुए थे उन सभी के अंदर बोर्ड के अंदर जो सदस्य थे वो तीन सदस्य हुआ करते थे, तीन सदस्य हुआ करते थे। लेकिन आर एस दो हज़ार जो अट्ठारह वाली हुई थी वैकेंसी, आर एस दो हज़ार अट्ठारह, इसमें जो सदस्य की संख्या है ये आपके चार हो गई, यानी कि यहाँ से जो है वो चार सदस्य स्टार्ट हो गए थे। और आज जब बोर्ड बना था, क्योंकि देख के आया हूं मैं तो मुझे पता है, आज जब बोर्ड बना था तो पहली चीज़ तो ये थी कि आज जो बोर्ड है वो दो ही बोर्ड बने थे। कितने बोर्ड बने थे? केवल दो ही बोर्ड बने थे और प्रत्येक बोर्ड के अंदर जो है वो चार सदस्य बिठाए गए थे। पहले तीन सदस्य हुआ करते थे, इस बार चार सदस्य बिठाए गए थे आर एस दो हज़ार अट्ठारह की जैसे ही चार सदस्य इसके अंदर बिठाए गए थे। दो ही बोर्ड बने थे, एक अध्यक्ष जी थे और बाकी एक और थे अपने। तो इसके अंदर जो है वो दो बोर्ड बने थे, क्योंकि आरपीएससी के अंदर अभी जो है वो टोटल अध्यक्ष सहित जो है वो पाँच मेंबर है, तो पाँच बोर्ड तक बन सकते हैं। क्योंकि जब अभी अगर अपन बात करें किस चीज़ की, पहले ग्रुप की, तो पहले ग्रुप के अंदर पहले ही दिन तेईस तारीख के दिन केवल दो ही बोर्ड बनाए गए थे। अगर बोर्ड की संख्या आने वाले समय में अगर बढ़ जाती है तो धीरे धीरे जो है वो संख्या ज़्यादा जो है वो interview होंगे और समय के ऊपर जो है वो interview पूरे भी हो सकते हैं। तो दो बोर्ड थे आज, चार उसमें सदस्य थे प्रत्येक बोर्ड के अंदर। यहाँ से एक चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं, यहाँ से जो सबसे बड़ी समस्या आती है, क्योंकि उसकी अपन बात करते हैं इस पर interview के ऊपर। Interview किस प्रकार से क्या होता है उसके अंदर आपको जो है वो सारी की सारी इसमें मेरे हिसाब से जानकारी होगी। Interview के अंदर सबसे बड़ी समस्या जो इस बार आई है वो ये है कि चूंकि पहले तीन ही मेंबर हुआ करते थे, इस बार जो सदस्य की संख्या कितनी है उसमें एक बोर्ड के अंदर चार सदस्य हैं। और चार सदस्य की दिक्कत यह है कि उनको इस प्रकार से टेबल में एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, इस प्रकार से इतनी दूर दूर बैठे हैं कि उनसे आई कॉन्टेक्ट करने में काफ़ी समस्या आ रही है। पहली बात तो ये ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़, आपको जब यहाँ पर चेयर मिल रही है तो उस चेयर के सामने जो है यहाँ पर एक टेबल रखी जाएगी। तो उस दौरान जो भी सामान्य जानकारी होती है, सामान्य बातें होती है कि इस टेबल के ऊपर हाथ नहीं रखना है, कि वहाँ पर एक पेन और आपको एक पेज जरूर रखा जाता है। हो सकता है आप में से कोई ज्योग्राफी का हो तो उसको बोल दे कि इंडिया का मैप बनाइए, राजस्थान का नक्शा बनाइए वगैरह वगैरह, वो कुछ भी पूछ सकते हैं। तो एक टेबल सामने रखी गई है, वो आपको ध्यान रखना, उसके ऊपर हाथ वगैरह नहीं रखना है। एक कुर्सी भी लगाई गई है, क्योंकि मेंबर काफ़ी दूर होते हैं इसलिए आई कॉन्टैक्ट में दिक्कत आ रही थी, वो मैंने भी जो है वो फील किया था। लेकिन फिर भी आप कोशिश करना अगर हो जाए तो ठीक है, लेकिन इतना ज़्यादा जो है वो कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आई कॉन्टैक्ट, क्योंकि जब जो आपको मेंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, वो जब क्वेश्चन पूछ रहा है आप उसका जवाब दे रहे हो, तो उस दौरान ये भी देखा गया था कि बाकी मेंबर जो है इतना ज़्यादा ध्यान भी नहीं दे रहे थे, और चूंकि दूरी ज़्यादा थी इसलिए आई कॉन्टैक्ट में दिक्कत आ रही थी। तो एक चीज़ इसके अंदर जो है वो सामान्य ये बात हो जाती। दूसरी चीज़ आती है कि interview जो है वो किस प्रकार से किस आधार पर रहा था। तो interview के अंदर सभी जो स्टूडेंट थे उनके वेराइटी मिली थी। कहने का मतलब स्टार्टिंग के अंदर जाने के बाद में आपको पूछा जाता है कि कौन सी क्या सब्जेक्ट रही है आपके पास में, उस सब्जेक्ट के बारे में सामान्य जानकारी होने के बाद में आपको पुलिस डिपार्टमेंट के बारे में किसी को क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भाई पुलिस के अंदर जो है वो क्यों आना चाहते हो, वहाँ से स्टार्ट किया गया। किसी के जो है वो स्टार्टिंग से सब्जेक्ट के जो है वो क्वेश्चन पूछे गए थे। तो ये भी एक चीज़ ध्यान रखनी है, क्योंकि मेरा जब interview स्टार्ट हुआ था तो मुझे जो है वो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे गए थे भिड़ते ही अध्यक्ष महोदय के द्वारा, जो अपने बोर्ड के जो है वो अध्यक्ष भी थे, उनके द्वारा सबसे पहले जो है वो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे गए थे जैसे ही interview स्टार्ट हुआ था। अब हो सकता है इकोनॉमिक सर्वे की अपनी क्लासें भी देख रखी होगी, जो भी है, लेकिन शुरुआत जो है वो इकोनॉमिक्स से हुई थी। उसके बाद में जो है पुलिस के ऊपर जो है वो धीरे धीरे interview आ गया और लास्ट में जो है वो राजस्थान के अंदर जो भी गैंग अभी वर्तमान में प्रचलित है उसके ऊपर क्वेश्चन आया। तो मेरे से जो पहले स्टूडेंट गया था उनको जो है वो सब्जेक्ट के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए थे कि जैसे कि फॉर एग्जांपल सोनोग्राफी क्या होती है, सोनोग्राफी किस प्रकार से काम करती है, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए जो कि साइंस के ही स्टूडेंट थे। तो कहने का मतलब ये है कि हो सकता है आपको सब्जेक्ट के क्वेश्चन, चूंकि इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, कहीं पर भी उनके द्वारा आपको डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछा गया। कोई कारणवश अगर डिस्ट्रिक्ट आ जाता है तो आ जाता है, बाकी डिस्ट्रिक्ट से क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछे गए थे। तो इसलिए डिस्ट्रिक्ट जो है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहा है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट दो ही चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक तो पुलिस के संबंधित जो भी चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से करती है, और दूसरी चीज़ आपको जो है वो आपकी जो सब्जेक्ट रही है ग्रेजुएशन के अंदर या फिर आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में, उनको अच्छे से करके जाना है, वो विशेष रूप से आपको ध्यान रखनी है। ये कुछ सामान्य बातें थी आपके interview से रिलेटेड। जो आज का जो interview हुआ था तेईस तारीख को, जो कि अपना पहला interview अभी चल रहा है, पहला ही ग्रुप का interview चल रहा है तेईस से लेकर दो फरवरी तक, उसके बारे में एक प्रकार से सामान्य जानकारी थी। वीडियो कैसा लगा है वो आप कमेंट में बता सकते हैं। कोसे किसी भी प्रकार के अगर आपके क्वेश्चन हो कमेंट के अंदर आप लिख सकते हैं, वहां से भी मैं कोशिश करूंगा आपको जवाब दे दूं। बाकी जो सामान्य जानकारी थी वो मैंने आपको बता दी। कोशिश ये करना कि आपके पास में जीवन काल में जो भी डॉक्यूमेंट बनाए हैं, जो भी डिग्री डिप्लोमा मिला है, वो सारा का सारा आप साथ लेके जाइए और सभी की दो दो कॉपी करके लेके जाना है, क्योंकि वहां पर कोई सा भी डॉक्यूमेंट मांगा जा सकता है, तो उस दौरान आप जो है वो आराम से दे सके, इसलिए ज़्यादा जरूरी है कि आप सारे डॉक्यूमेंट लेके जाएं। बाकी किसी प्रकार की कोई दिक्कत लेनी नहीं है, बहुत आसानी से interview चल रहे हैं। हाँ, एक चीज़ और बता दूं, interview जो है वो एवरेज जो है वो पंद्रह से सोलह मिनट चल रहे थे, पंद्रह से लेकर सोलह मिनट एवरेज interview चल रहे थे। मेरा interview लगभग तेईस मिनट के आसपास हुआ था, तो वो बात बाद की है कि उनको अगर इंटरेस्ट आ जाता है तो interview लंबा भी चल जाता है। बाकी एवरेज जो है वो पंद्रह से सोलह मिनट के interview चल रहे थे। मार्किंग क्या होगी वो उनके ऊपर है, वो आगे आने आने वाला जो समय है वो बताएगा। बाकी जो सामान्य जानकारी थी वो मैंने आपको बताई। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करना है इस वीडियो को। धन्यवाद, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.